Hello everyone, welcome back to our channel hyper trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, बंधन बैंक पे अपने पिछले वीडियो में मैं आपको डिटेली एनालिसिस करके बता दिया कि बंधन बैंक में अगर मैं सेलिंग प्रेशर देख रहा हूं तो सेलिंग प्रेशर में 205 से लेके 190 के इन बिटवीन मैं सेलिंग प्रेशर देख रहा हूं। तो दोस्तों, आज की डेट में मैं आपको फ्रेश बाइंग देने वाला हूं, क्योंकि प्रेशर ऑन सेलिंग कहां पे खत्म होने वाला है वो भी बताने वाला हूं, और काफ़ी जल्दी ही स्टॉक के अंदर इम्प्रॉपर बाइंग स्टार्ट होने वाला है वो भी अपडेट देने वाला हूं। दोस्तों, बंधन बैंक के अंदर पहले breakout and breakdown levels draw करेंगे। प्रीवियस ब्रेकआउट हम लोगों के लिए ब्रेकडाउन कैसा काम करेगा, प्रीवियस ब्रेकडाउन हमारे लिए रेसिस्टेंस कैसा भी काम करेगा, वो भी हम लोग इसके अंदर लेके काम करेंगे। ये रहा इसका ब्रेकआउट लेवल पहला, ये रहा इसका दूसरा ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे, ये रहा इसका तीसरा ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे, ठीक है। ये तीनों इसके रिसेंट ब्रेकआउट से, यानी मैक्सिमम लेवल्स क्या है, स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। अगर मैक्सिमम लेवल्स रहेंगी तो स्टॉक उसके इन बिटवीन सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। और मैं सेलिंग कहाँ तक बताया, 205 से लेके 190 के इन बिटवीन मैं खुद आप लोगों को सेलिंग बताया था, समझ गए। अभी स्टॉक यहाँ पे अप्रिसिएट हुआ, ओवरबॉट नहीं हुआ, ओवरबॉट नहीं हुआ, इसलिए प्रीवियस हाई लेवल्स नहीं लगा, फिर डायरेक्ट डिप्रिसिएट हो रहा है स्टॉक। डायरेक्ट डिप्रिसिएट हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि स्टॉक इस बार ये जो लेवल्स पे ब्रेकडाउन लेवल बनाया ना, इसी ब्रेकडाउन लेवल पे फिर से रिजेक्ट होने वाला है। यानी हम लोग अगर टारगेट लेके चलेंगे तो 253 के नीचे ही हम लोगों को स्टॉक के अंदर टारगेट पकड़ के चलना पड़ेगा दोस्तों। तो यहाँ पे 200 EMA का रिजेक्शन है और MACD neutral level को लगा है, न्यूट्रल लेवल पे आना है, लूज कैंडल फॉर्मेशन बनाना है, उसके बाद फ्रेश बाइंग देना है। तो हमारे पास तीन ब्रेकआउट लेवल्स है, तो उसके बेसिस पे मैं फाइनल ब्रेकआउट लेवल ही लूंगा। तो हमारा जो बंधन बैंक में बाइंग रहेगा दोस्तों, बाइंग 205 से लेके 211 पे मेरा बाइंग रहेगा। एवरेज इसके अंदर अभी मैं प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब तक 211 का लेवल ब्रेक नहीं होता स्टॉक के अंदर एवरेज नहीं बनेगा। और टारगेट अगर स्टॉक यहाँ पे आया तो दोस्तों आपको एंट्री लेना है, तो स्टॉक अभी आप वॉच लिस्ट में लगा लो आपके, ठीक है। तो टारगेट मैं कहाँ तक दे रहा हूँ, टारगेट इसके अंदर पहले ब्रेकडाउन लेवल 232, 232, ठीक है। ये सेकंड लेंगे, 225 सेफ निकलेंगे, 232 निकलेंगे, फाइनल पकड़ के चलेंगे, फाइनल, फाइनल टारगेट्स पकड़ के चलेंगे यहाँ के 245, 245 से लेके इसका फाइनल ब्रेकडाउन लेवल कहाँ पे है, हाँ 245 ही लेके चलेंगे दोस्तों। यही रहेंगे हमारे टारगेट्स बंधन बैंक में और लेवल्स रहेंगे ये। और ये कहाँ से भी रिजेक्ट हो सकता है तो वॉच लिस्ट लगा लो, इमीडिएट हम लोगों को इसके अंदर एंट्री लेना पड़ेगा। तो यही था मेरा अपडेट बंधन बैंक पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.